Hello friends, welcome to knowledge runner. दोस्तों, 12th fail novel में हमने पार्ट वन में देखा कि कैसे मनोज की उम्मीदों पर पानी फिर गया। एसडीएम दुष्यंत सिंह ने मनोज के स्कूल में नकल नहीं होने दी। मनोज के पास दस रुपये मैच खेलने के लिए नहीं थे, इसलिए उसे मैच खेलने का मौका नहीं मिला। फिर भी वह हिम्मत करके मैच देखने गया और फिर एसडीएम दुष्यंत सिंह द्वारा मनोज की तारीफ करने पर एक दीवानापन सा उसके मन में छा गया। अब आगे मनोज के पिता रामवीर शर्मा को गांव आए एक महीना हो चुका था। वेतन के रुके पैसे मम्मी को मिल गए थे। मम्मी ने उधार पटा दिए, लेकिन वह पापा की आदत जानती थी कि उन्हें घर की चिंता कभी नहीं रही। नौकरी पर जाते हैं तो महीनों घर नहीं लौटते। अब घर आए हुए भी उन्हें एक महीना हो गया, पर नौकरी पर जाने का नाम नहीं ले रहे हैं। राज्य सरकार के कृषि विभाग में कृषि विस्तार अधिकारी के पद पर क्या इतनी छुट्टियां मिलती हैं कि एक एक महीने नौकरी पर जाया न जाए? मम्मी ने एक दिन पिता से ऊंची आवाज में पूछ ही लिया, अब नौकरी पे कब जावेगो? पिता को नौकरी करने से के अंदाज पर किसी का हस्तक्षेप बिल्कुल भी पसंद नहीं था। उन्होंने उसी ऊंची आवाज में जवाब दिया, तू काम कर अपना, तू क्या जाने नौकरी कैसे करते हैं। तेरे खानदान में कौन ने करी है नौकरी, गंवार अनपढ़ कहीं की। मम्मी अपने खानदान पर पिता के कटाक्ष से तिलमिला गई। मेरे खानदान में तो ना करी, पर तुम कैसी नौकरी कर रहे हो मैं जानती हूँ। साल साल भर गायब रहते हो, यहाँ किसके भरोसे छोड़ जाते हैं हमें। लेकिन पिता के इस तरह की खरी खोटी सुनने की आदत थी, इसलिए वे डिगने वाले इंसान नहीं थे। वे मम्मी की तरफ ध्यान दिए बिना सरकारी कागजों को पढ़ते रहे। तभी उनका भाई श्याम सुंदर आ गया। श्याम सुंदर ने पलंग पर बैठते हुए अपने बड़े भाई रामवीर को संबोधित करते हुए कहा, भाई साहब मनोज फेल है गयो। उसे उम्मीद थी कि भाई साहब मनोज के फेल हो जाने की खबर सुनकर दुखी हो जाएंगे, लेकिन वह अपने भाई की इस सूचना से अप्रभावित रहे। उन्होंने अपने सामने फैले कागज समेटकर पलंग के नीचे रखे संदूक में जमाए और उठकर जाने लगे। पिता के इस पलायन को देखकर श्याम सुंदर ने अपनी खबर को और अधिक मसालेदार बनाते हुए फिर से कोशिश की, हिंदी छोड़ सब विषय में फेल है गयो। पिता को देखकर लग रहा था कि उन्हें अपने बेटे के फेल होने की नहीं, बल्कि किसी अपरिचित के फेल होने की खबर दी जा रही हो। सुख दुख क्रोध विषाद से परे उनका चेहरा पूर्ववत जड़ बना रहा। फेल पास, यश अपयश, उन्नति अवनति, हानि लाभ से परे था उनका व्यक्तित्व। उन्होंने श्याम सुंदर को अनसुना कर बक्से में छोटा सा ताला लगाया, उसे एक दो बार हिलाकर देखा और बक्से को पलंग के नीचे सरकाकर बाहर जाने लगे। श्याम सुंदर मनोज के फेल हो जाने जैसे रोचक विषय पर शायद लंबी चर्चा चाह रहा था, इसलिए फिर से उसने कोशिश की। गणित, फिजिक्स, केमिस्ट्री में दस दस नंबर तक छू ना पायो।
अंग्रेजी में पचास में से बारह नंबर आए हैं। मजबूत दिल के पिता ने अपने पुत्र की इस प्रोग्रेस रिपोर्ट को अनसुना कर दिया। पिता को चुप देखकर माँ ने बोलना शुरू किया, मोड़ा फेल है गयो और इनके कान पे जू न रेंगती। पिता ने जब यह उलाहना सुना तो वह सिगरेट सुलगाकर पलंग पर बैठ गए। उन्होंने दो तीन लंबे कस खींचे और श्याम सुंदर के चेहरे की ओर देखा। श्याम सुंदर ने अपने बड़े भाई को उनके कर्तव्य याद दिलाने शुरू किए। मैंने तो पहले ही कही थी कि मनोज को अपने साथ ले जाओ, साथ रहेगो तो कुछ पढ़ लेगो, गांव में तो आवारागर्दी ही करेगो, है गयो फेल। मनोज आठवीं क्लास तक पिता के साथ ही रहा। रायपुर, गरियाबंद और फरसाबाद में पूरा परिवार साथ रहता था। लेकिन चार साल से मनोज, कमलेश और छोटी बहन रजनी और मम्मी को गांव में ही रहना पड़ रहा था। पिता उन्हें अपने साथ डिंडोरी नहीं ले गए। मनोज ने पढ़ाई के लिए सबसे जरूरी चार साल गांव में ही रहकर बर्बाद कर दिए। कमलेश को पढ़ाई में कोई रुचि नहीं थी। उसने तो आठवीं के बाद ही पढ़ाई छोड़ दी थी। रजनी तो लड़की थी, पिता की नज़र में उसे पढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं थी। पिता को अब श्याम सुंदर के इस एक तरफा डिस्कशन में बिल्कुल भी रुचि नहीं रही। उन्होंने पलंग पर बैठे बैठे सिगरेट की राख झाड़ी और भारी आवाज़ में निष्कर्ष वाक्य बोले, अगले साल है जाएगो पास। इतना कहकर वह लापरवाही और झूमती हुई चाल से सीढ़ियों से उतरने लगे। उतरते उतरते उन्होंने मम्मी से कहा, दस बज गए हैं, नाश्ता कब बनावेगी? भूख से मारबे के विचार है का? मनोज को जब पता चला कि वह हिंदी को छोड़कर सभी विषयों में फेल हो गया है तो वह बहुत दुखी होकर पुलिया के किनारे हनुमान जी के मंदिर में बैठा काफी देर तक आंसू बहाता रहा। हिंदी के पेपर में उसे सौ में से बासठ नंबर मिल गए थे। हिंदी सरल होने के कारण उसकी रुचि का विषय भी था। उसे उपन्यास, कविता और कहानियां पढ़ने का शौक भी था, लेकिन हिंदी अकेले उसका बेड़ा पार नहीं लगा सकती थी। अंग्रेजी ने भी धोखा दिया। माय बेस्ट फ्रेंड पर ऐसे लिखते समय केवल पहली लाइन उसने ठीक लिखी थी, my best friend is Rakesh. इसके बाद उसे गलत स्पेलिंग और टेंस का सहारा लेना पड़ा। वह दो तीन लाइन ही लिख पाया और बाकी खाली छोड़ दिया। मंदिर से बाहर निकलकर वह अपने दोस्त राकेश के घर चला गया। दुखी मनोज को राकेश ने सांत्वना देते हुए कहा, अब तो दिन भर है गयो, कब तक मुंह लटकाए रहेगो। विष्णु फर्स्ट डिवीजन में पास हो गया था। उसे अपने पास होने की खुशी थी, पर मनोज को सांत्वना देना भी उसकी मजबूरी थी। उसने मनोज से कहा, मैंने तो पहले ही कही थी कि पढ़ ले, नकल को कोई भरोसा ना है। मनोज ने विष्णु की समझाइश का उत्तर देते हुए कहा, मोय समझ ही ना आते गणित के सवाल, कैसे पढ़ लूं? तीनों मित्र बातें करते करते मनोज के दरवाजे के सामने कुएं पर पहुंच गए। कुएं पर महिलाएं पानी भर रही थी। बूढ़ी महिला ने मनोज से कहा, ए लल्ला, तू आ गए हो, नेकू बाल्टी खेची दे।
मनोज के द्वारा बाल्टी खींचने के बाद आदत के अनुसार बूढ़ी महिला ने अपना रटा रटाया आशीर्वाद उसे दे दिया। लल्ला, तू फर्स्ट ते पास होएगो। मनोज ने आशीर्वाद सुना तो निराश फी, फीकी हंसी उसके होंठ पर आ गई। पास खड़े चाचा श्याम सुंदर ने बुढ़िया का आशीर्वाद सुन लिया। उनसे नहीं रहा गया। उन्होंने आसपास खड़े लोगों को सुनाते हुए तेज आवाज में बोलना शुरू किया, अरे ताई, अब तक फर्स्ट आवेगो, मनोज तो पास ना हो पाए, फर्स्ट की बात तो दूर है। मनोज अपने सार्वजनिक अपमान से आहत हो गया, लेकिन राकेश के दिमाग में बहुत देर से एक बात रुकी हुई थी। उसने कहा, मैं तो कह रहो पढ़ाई लिखाई में अब कछु न धरो, बीए एमए चप्पल चटका रहे हैं, तू तो कोई काम धंधो शुरू कर दे। मनोज को राकेश का विचार अच्छा तो लगा, पर वह अपने घर की आर्थिक स्थिति जानता था। राकेश, धंधे के लिए लाखों रुपए चाहिए, कहाँ से आएंगे? भविष्य के प्रति निराश और अनिश्चित मनोज अपने घर पहुंच गया। उसका छोटा भाई कमलेश सुबह से गायब था। माँ अपने छोटे बेटे के इस तरह गायब होने से परेशान थी। माँ ने पिता को अपनी चिंता व्यक्त की तो उन्होंने कहा, सवेरे आ जाएगो, परेशान न हो, तू रोटी बना। इतना कहकर पिता निश्चिंत भाव से छत पर टहलने चले गए। अगले दिन सुबह सात बजे कमलेश आ गया। वह अपने किसी दोस्त के यहाँ जौरा चला गया था। कमलेश जौरा से खाली हाथ लौट कर नहीं आया था, बल्कि विचारों की नई रोशनी लाया था। वह परिवार को पटरी पर लाने के लिए एक अभूतपूर्व योजना पिता को बता रहा था। बल्ले न्यू ब्रांड टेम्पो खरीद रहो है, इसलिए अपनो पुरानो टेम्पो बेच रहो है चालीस हजार में। महीना के आठ दस हजार कहूँ न गए, मैं चला लेंगो। मनोज जानता था कि 12th fail हो जाने के बाद उसे अब कोई नौकरी नहीं मिल सकती। उसे अब किसी काम धंधे के बारे में सोचना ही पड़ेगा। इसलिए उसे कमलेश की योजना उपयोगी लगी। उसके आसपास के सभी लड़के यही सब काम तो कर रहे थे। कोई टेम्पो चला रहा है, कोई इलेक्ट्रीशियन का काम कर रहा है। जिसके पास कुछ पैसा अधिक है उसने जौरा में किराने की दुकान खोल ली। एसटीडी का चलन बढ़ रहा था तो किसी ने एसटीडी बूथ डाल लिया और जिनके पास जमीन थी वे खेती कर रहे हैं। मनोज के पिता और चाचा दोनों के पास खेती के नाम पर केवल तीन बीघा जमीन रही थी, जिसमें साल भर के लिए खाने लायक गेहूं के अलावा कुछ नहीं होता था। इसलिए धंधे के अलावा उनके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं था। लेकिन पिता के पास टेम्पो खरीदने के लिए पैसे नहीं थे। उन्होंने बहाना बनाया, टेम्पो चला के घर की इज्जत बिगाड़ेगो, पढ़ो लिखो परिवार है हमारो।
पिता का इनकार सुनकर दोनों बेटे चुप हो गए, पर माँ ने पिता से लोहा लेने का मन बना लिया। वाह, बहुत इज्जत है तुम्हारी, घर घर जाके उधार मांगती हूँ तब इज्जत नहीं जाती। मोड़ा मेहनत करके कुछ करबे को चाह रहे हैं तो मदद करबे की जगह टांग अड़ा रहे हो। माँ का उलाहना सुनकर पिता ने मौन साध लिया। अगले दिन सुबह जब माँ ऊपर कमरे में गई तो उसने देखा कि पिता बैग में कपड़े जमा रहे हैं। पिता को कपड़े जमाते देखकर वह ठगी सी रह गई। उसे लग रहा था कि वह पिता को टेम्पो खरीदने के लिए मनाने की कोशिश करेगी, पर पिता जो पिछले सवा महीने से नौकरी पर ध्यान दिए बिना घर पर टिके हुए थे, उन्होंने आज अचानक वापसी की तैयारी कर ली। पिता ने कहा, बहुत काम पेंडिंग है ऑफिस में, मैं अब निकलता हूँ, जल्दी रोटी बना, खा के जाऊंगो। माँ को पिता पर बहुत क्रोध आ रहा था, लेकिन जाते समय पिता को कुछ न सुनाना उसे उचित लगा, इसलिए उन्होंने कुछ भी नहीं कहा। पिता नौकरी पर चले गए। ऐसा लग रहा था कि पिता के जाने के साथ ही टेम्पो खरीदने की योजना पर विराम लग गया है। लेकिन कमलेश के अगली सुबह फिर से जिद करने पर माँ ने कहा, बाप तो तेयो एक ऐन मौके पर भजी गयो, अब मोह से का चाहत है, मैं कहाँ से चालीस हजार रुपया ले आऊं। बहुत देर चर्चा होने के बाद निष्कर्ष निकला। माँ बोली, दस हजार तो मुँह पे रखे हैं, तीस हजार पंडित कालीचरण से उधार मिल जाएंगे, जेवर रखे हैं गिरवी रख दूंगी। चालीस हजार में बल्ले का सेकेंड हैंड टेम्पो आ गया। उम्मीद और आत्मविश्वास से भर गया पूरा परिवार। कमलेश ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। किराया इकट्ठा करने की जिम्मेदारी कंडक्टर मनोज को मिली। मनोज ने सवारियों को आकर्षित करने के लिए आवाज लगाना शुरू किया, छैरा, भर्रा, बागचीनी, मुरैना। थोड़ी देर में मुरैना की पांच सवारियां मिल गई। टेम्पो सवारियां लिए मुरैना की ओर बढ़ गया। व्यवसाय की शुरुआत अच्छी रही। रात को घर आकर मनोज ने आज की कमाई के दो सौ रुपये माँ को दिए। माँ दोनों बच्चों को इस तरह पैसे कमाकर लाने के कारण भावुक हो गई। दिन भर की मेहनत के बाद मनोज का चेहरा रूखा हो गया, बाल धूल से सन गए, शर्ट मटमैली हो गई, होंठ पपड़ा गए। बच्चों की हालत देखकर माँ की आंखों में आंसू आ गए। मनोज ने माँ को रोते हुए देखा तो उसे गले लगा लिया। उसने कहा, चिंता काय कर रही है, अब तेरे मोड़ा कमाने लगे हैं। लगभग एक महीने तक टेम्पो अच्छे से चलता रहा। रोज शाम को दो सौ ढाई सौ रुपये दोनों बेटे कमा कर लाते रहे। माँ को लगा यदि इसी तरह टेम्पो चलता रहा तो जल्दी ही उधार पटा दिया जाएगा, फिर एक दो साल में नया टेम्पो ले लेंगे। पिता की अनदेखी के कारण उसे अपने बच्चों से उम्मीद होने लगी थी कि उनकी मेहनत से यह घर फिर से संभल जाएगा।
आज टेंपो जैसे ही बागचीनी चौराहे पर पहुंचा, वहां पुलिस की चेकिंग चल रही थी। सिपाही ने मनोज को टेंपो साइड में लगाने का आदेश दिया। मनोज ने लाइसेंस और रजिस्ट्रेशन दिखाते हुए सिपाही से पूछा, क्या बात है दीवान जी, हमें क्यों रोका गया है? कागज तो पूरे हैं टेंपो के। सिपाही ने कहा, थानेदार साहब का आदेश है, उनसे जाकर पूछो। सिपाही टेंपो को स्टार्ट कर दो सौ मीटर दूर के किनारे बागचीनी थाने में ले जाने लगा। मनोज और कमलेश टेंपो के पीछे दौड़ लगा रहे थे। तभी पास से बालाजी बस सर्विस की बस निकली। उसका कंडक्टर दरवाजे से अपना सिर निकालकर जोर से चिल्लाया, काय रे, कही थी ना, जा रोड पे टेंपो चलाओ भुला देंगे, अब चला टेंपो। यह वही कंडक्टर था जिसका झगड़ा बल्ले से हुआ था। वह टेंपो को पहचान गया था। मनोज ने जब उस कंडक्टर की बात सुनी तो समझ गया कि वे लोग बस ऑपरेटरों का षड्यंत्र का शिकार हो गए हैं। थानेदार पचपन साल का पका हुआ थानेदार था। मनोज ने डरते हुए थानेदार से कहा, सर, मेरे टेंपो के सारे कागज सही हैं, फिर भी टेंपो को थाने में बंद क्यों कर दिया गया है? थानेदार ने दीवान को आदेश दिया, दीवान जी, बाहर फरियादी बैठा है, उसे ले आओ। दीवान एक बीस साल के युवक के साथ वापस आ गया। रात के अंधेरे में सेंधमारी करने वाला इस युवक का नाम दिनेश था, जो कि पुलिस का मुखबिर भी था। थानेदार ने दिनेश से पूछा, बता दिनेश, क्या फरियाद लेकर आया है? दिनेश ने जैसे रटा रुटाया वाक्य बोलना शुरू किया, मैं और मेरा दोस्त मोटरसाइकिल से जा रहे थे, पीछे से इसके टेंपो ने टक्कर मार दी। मेरा दोस्त जमीन पर गिरकर बेहोश हो गया। उसको बागचीनी के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती करके आपके पास आया हूं सर। थानेदार ने मनोज को देखकर कहना शुरू किया, सुन लिया तूने? एक तो सड़क पर एक्सीडेंट करता है, ऊपर से जबान चलाता है। मनोज रुआसा होते हुए बोला, ये आदमी झूठ बोल रहा है सर, हमसे कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ। थानेदार अब अपनी असली रूप में आ चुका था। चुप साले, बंद करो दोनों को अंदर, जेल में सड़ेंगे तब पता चलेगा कि एक्सीडेंट किया है कि नहीं। बालाजी बस सर्विस के मालिक से प्राप्त फीस के बदले थानेदार ने अपना काम बखूबी कर दिया था। मनोज और कमलेश के पैरों तले जमीन खिसक गई थी। दोनों के आंसू बहने लगे, पर थानेदार नहीं पसीजा। दोनों को दीवान ने लॉकअप में बंद कर दिया। दोनों का रो रो कर बुरा हाल हो रहा था। वे डर के मारे कांप रहे थे। उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि अब कहाँ जाएं, किससे मदद मांगे। दो घंटे बाद दीवान ने उनसे कहा, तुम दोनों को रात भर थाने में बंद नहीं कर रहे हैं, यही गनीमत है। थानेदार साहब बहुत रहम दिल हैं, अब जाओ, लेकिन अब यह टेम्पो तो कोर्ट से ही मिलेगा। कोर्ट से छूटने के इंतजार में कई टेम्पो थाने के बाहर खड़े कबाड़ में तब्दील हो रहे थे। दोनों समझ गए कि अब कोर्ट से छूटने का मतलब है कि उनका टेम्पो भी यहाँ खड़े खड़े कबाड़ हो जाएगा। थाने से छूटने के बाद दोनों अपनी जान बचाकर भागे।
दोनों का पुलिस से यह पहला सामना था। उनके लिए थाना रक्षक नहीं बल्कि भक्षक बन गया था। रात हो गई थी, इसलिए अब कोई बस या टेम्पो सड़क पर नहीं चल रहे थे। दस किलोमीटर पैदल चलकर दोनों अपने गांव पहुंच गए। निराश, दुखी, टूटे हुए, अपराजित से दिख रहे थे। आंखें आंसुओं से अब भी भरी हुई थी। माँ को देखकर मनोज फूट फूट कर रो पड़ा। घटना सुनकर माँ की आंखों में भी आंसू आ गए। घर को पटरी पर लाने की उम्मीद जो कुछ दिनों से बन रही थी, अचानक चकनाचूर हो गई। पर माँ ने हिम्मत नहीं हारी। उसने मनोज को दिलासा दिया, सब ठीक हो जाएगो, तू चिंता न कर। रात भर मनोज छत पर पड़ा रहा। उसे नींद नहीं आई। जागता रहा वह रात भर। अब रात बीत चुकी थी, सुबह हो चुकी थी। कल की बेबसी ने जो आंसू बहाए थे वह सूख चुके थे। जिन सपनों को लेकर नया व्यवसाय शुरू किया गया था वह सपना टूट गया था। पिछले एक महीने में आर्थिक रूप से कमजोर परिवार को संभालने की कोशिश की जा रही थी, पर अचानक सब बिखर गया। मनोज चाहता था कि कोई उसके मन में उमड़ घुमड़ रहे तूफान को थाम ले। वह अपने दोस्त राकेश के घर चला गया। उसने बिना भूमिका के अपने मन के क्रोध को राकेश से कहना शुरू किया। जो लोग मेहनत करके ईमानदारी से दो वक्त की रोटी कमाना चाहते हैं, उनको ही पकड़ के थाने में बंद कर दिया जाता है। पुलिस ऐसा सुलूक क्यों करती है जैसे हम चोर लुटेरे होंगे? जिसके पास पांच पांच बसें हैं, पैसा है, क्या सड़क उनके बाप की है? गरीब अपने टेम्पो को न चला सकते? इतना कहकर मनोज ने राकेश को कल की पूरी घटना कह सुनाई। राकेश ने मनोज को अधिक गंभीर होता देख देखा तो वह माहौल को हल्का करने की कोशिश करने लगा। कोई नई बात बता, जे तो बस जान सब जान तो। आज तेरे साथ घटना घटी है तो तू परेशान रहे हो। रोज जे लड़ाई झगड़ा हो रहे हैं, गरीब ऐसे ही पीस रहे हैं। मनोज के मन का विद्रोह अब भड़क गया। पर यह तो गलत है ना, जो ईमानदारी से मेहनत से अपना काम कर रहा है उसे क्यों सताया जा रहा है? राकेश ने जीवन का व्यवहारिक ज्ञान ज्ञान सपाट तरीके से मनोज को देने की कोशिश करने लगा। मनोज, इसलिए आदमी मेहनत कर तो अपने मोड़ा मोड़िया ने पढ़ाओ तो नेता पुलिस से दोस्ती कर तो तुम्हारे पास तो पैसा होते तो थानेदार के मुंह पे मारते, तुम्हें नेता विधायक कलेक्टर एसपी जानते तो थानेदार से तुम्हारी सिफारिश कर देते, पर तुम तो ठहरे ठन ठन गोपाल, कोई न जानतो तुम्हें, ना तुम जानते काहू को। मनोज को यह कड़वी बात बिल्कुल पसंद नहीं आई। मतलब पुलिस की कोई जिम्मेदारी नहीं है कि झूठे केस ना बनाए, गरीबों पर अत्याचार ना करे।
वह नियम और सिद्धांत की बात ही पकड़े हुए था, लेकिन राकेश ने कठोर सच्चाई उसके सामने रख दी। तेरे जैसे लोग गाड़ी बाजी ना कर सकत, सवारी बिठाने के चक्कर में गोली भी चल सकती है। पिछले महीना जौरा पुलिया पे चली ना गोली, एक टेम्पो वाले की जांग टूट गई। तू रहन दे, लड़ाई झगड़ा, पुलिस कचहरी, सड़क पे मारपीट, ये तेरे बस की बात ना है। मनोज कल से जिस घटना के कारण इतना परेशान था, उस घटना को राकेश ने बहुत ही चलाउता सा और रोजमर्रा की घटना मान लिया। पर थानेदार की शक्ल याद करके मनोज को रह रहकर क्रोध आ रहा था। पर मैं उस थानेदार को भूल नहीं सकता। राकेश भी अपने सिद्धांत पर डटा रहा। तो न भूल, सब थानेदार ऐसे ही होते हैं, राजा हरिश्चंद्र न होते। कुछ अच्छे भी होते होंगे जो सही काम करते होंगे, झूठे केस नहीं बनाते होंगे, कानून के रक्षक होंगे। मनोज के मन में कल्पना आने लगी। मनोज की व्यथा अंधकार में प्रकाश की खोज कर रही थी। कहीं से वह आश्वासन चाहता था कि न्याय के पक्षधरता अभी जिंदा है, पर राकेश उसे यह तसल्ली किसी तरह देने को तैयार न था। अच्छे थानेदार मैंने न सुने, पर मैंने सुनो है कि एसडीएम दुष्यंत सिंह गरीबन की सुनतो है, ईमानदारी से काम करतो है, बड़ी तारीफ सुनी है। तू तो एसडीएम दुष्यंत सिंह से मिल ले, हो सकत है टेम्पो छूट जाए। मनोज को राकेश की यह सलाह पसंद आई। दुष्यंत सिंह के नाम से उसे उम्मीद दिखने लगी। तो दोस्तों, देखते हैं कि क्या एसडीएम साहब से मनोज मिलेगा, क्या एसडीएम साहब मनोज की मदद करेगा, क्या मनोज का छोटा भाई का यह आइडिया काम करेगा, क्या मनोज टेम्पो छुड़वा पाएगा। तो देखते हैं नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए।